हेलो एवरिवन तो आज का अपना टोपिक है मेटा कारपल बॉन फ्रेक्चर ठीक है तो मेटा कारपल बॉन फ्रेक्चर आज का अपना टोपिक तो बोले सर कौन कौन से होते हैं बोले सुन बोले पहला है रोलेंडो रोलेंडो फ्रेक्चर बोले ये रोनाल्डो नहीं है ये रोलेंडो है रोनाल्डो किस से खेलता है पैर से फुटबोल खेलता है ना तो पैर से खेलता है यह Rolandu है, यह किसे खेलेगा, हाथ से, हाथ से क्या खेलेगा बोक्सिंग करता है, तो दूसरा fracture का नाम है boxer fracture बोक्सर fracture, अब यह boxing करते करते इसने क्या, कि अपने opponent के neck पे, मुक्कमार दिया, अब opponent की neck पे मुक्कमार दिया, तो उसकी neck Pen зайmen तो यह पहले नंबर पर लिखा यह कौन सी Metacarpal का है First Metacarpal First Metacarpal का जच सरे बोकसर कैसे आदर रखे ? अैसे निविजा करते है ? तो जब phones पंच मारेंगे यहां लगेगा यहां पर पंच लगेगा तो רוצь Metacarpal है तो boxer fracture क्या है? 5th metacarpal fracture है 5th metacarpal fracture है ठीक है? अब मैंने बोला था कि इसने अपने opponent की neck पे मारा था गर्दन पे मारा था जिससे उसकी bent होगी तो इसने neck पे मारा था है तो ये 5th metacarpal की neck का fracture है neck of 5th metacarpal fracture ठीक है? वो अपना है boxer और उसका बैनिट बैनिट वो आपके से याद रखना फर्स्ट metacarpal का है ठीक है? फर्स्ट metacarpal का है बोले ये 3 fracture है metacarpal बोले सर तीन ही है हाँ तीन ही है बोले सर सुनो बोले सर यहाँ तो मेरे को समझ में आ गया रूलेंडो है बोकसर है बैनिट है सर ये बता दो कि ये metacarpal भून के ही है ये कैसे याद रखू मैं बाद में सर भूल जाओगा कि metacarpal के है metatarsal को है अरे बोकसर तो याद रहेगा ना सर बोकसर याद रहेगा पर सर फिर भी बता दो तो चल फिर भी सुन अच्छा बता जहां रोनाल्डो की बात होती है वहां किसकी बात और होगी बोले सर मैसी की बोले बिल्कुल तो लिख ले बोले सर कैसे बोले एम बोले सी मैसी मैसी एनि metacarpal ठीक है तो metacarpal भून के fractures है ये तीनो रोलेंडो boxer and bennett ठीक है बोले सर हाँ बोले सर आपने boxer तो बता दिया कि neck का fracture है बोले सर रोलेंडो और बैनेडट बस आपने बता दिया कि first metacarpal का सर इनमे अंतर तो बता इनमे difference तो बताओ सर क्या होता है बोले सुन इधर लिख ले रोलेंडो इधर लिख ले बैनेट एक बात याद रखना दोनो इंटर आर्टिकुलर है बोले ठीक है सर ये तो difference नहीं हो है सर आपको difference की बोली थी न difference बताओ न रुक जा यार बता रहू देख सुन जो रोलेंडो फ्रेक्चर है रोलेंडो फ्रेक्चर होता है V या Y शेप ठीक है V या Y शेप और ये क्या होता है जस्ट एन ओब्लीक फ्रेक्चर ठीक है तो ये difference है दोनों में ठीक है एक चीज और होती है जो बैनेट फ्रेक्चर है वो ज्यादा displaced होता है तो more displaced ठीक है तो ये इस से याद रखना है कि क्या रोलेंडो है क्या बैनेटर क्या बुक्सर है ठीक है